हेलो मेरा नाम अंकित मालवी है मैं पचमडी से ब्लॉंग करता हूँ मेरा कुस्सा में पहले छिनवार डिस्टिक में टूनमेंट खेलते समय एक लिगामेंट चला गया था जो कि ये बात में को इंजोरी हुई उसके बाद स्रीवास्तव सर जी ने बताए कि आप टेस्टेस करवाईए जाके उसके बाद पता चला कि लिगामेंट इंजोरी हुई है उनने सज़िस्ट करें कि डॉक्टर एसके गुपता जी के पास जाईए आप वो स्पोर्ट सरजन है उसके बाद सर ने मुझे सज़िस्ट कर आए कि बताया कि आपका लिगामेंट इसे लिंजरी है उसके बाद मैंने एट टू नाइन मन्स होते आ रहा है कि मैं बॉडी लेग मूवमेंट बॉडी मूवमेंट अच्छे से कर पा रहा हूँ जो में को दिखकते थी वो मेरी हट चुकी है जो लिगमेंट मेरे टूटा था वो एक जगे स्टेवल हो गया है अच्छे से काम वर्क कर रहा है और प्रॉपर एक्सराइज हो रही है मैं दोड़ पा रहा हूँ चल पा रहा हूँ और जो भी बाकी चीजे हो सकती है वो कर पा लगेंगाता हूँ उसके बाद ground में walking कर सकता हूँ एक्सराइज हो रही है और पेर मुमेंट इतना अपर्फेक्टली हो रहे की मतब लगी ने रहे कि सर्जरी हुई है मैं आपको कुछ एक्सराइज बताना चाहता हूँ कि जो मेंको एकदम पर्फेक्टली लगती है कि पेर मुवमेंट लिगमेंट इंजरी के बाद सरजरी के बाद ऐसा होना चाहिए फर्स्ट एक्सेसाइजिस फर्स सेकेंड थर्ड फोर्थ फ्रेप जैसे कि आपने देखा कि एक्सेसे विलकुम मतलब पर्फेक्टली थी पैर मुवमेंट हो पारे थी यह सब में को भी देख के अच्छा लगा क्योंकि में को बाप्सी से स्पोर्ट जॉइन करना था इसलिए अगर आप लोगों को ऐसा लगता है कि आपके लिगमेंट चला गया है या पेर में कोई इंजोरी टाइप की लग रही है तो प्लीज डॉक्टर एसके गुपतर जी के पास आईए थैंक्यू झालेएगी तो आपके लिगमेंट अपके लिगमेंटने कि एमेंट ओर आईएगने के लिगमें।